हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं चैनल urexam goli। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा कि आपका रिजल्ट आए हुए दो दिन होने जा रहा है और हो गए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन जब से आपका बिहार पुलिस रिजल्ट 2019-20 जारी हुआ है दोस्तों, कैंडिडेट में बहुत ज़्यादा दुख है, बहुत ज़्यादा निराशा है। अब दोस्तों आप बोलेंगे कैसे, तो दोस्तों मैं नहीं बोल रहा हूँ, कैंडिडेट के कमेंट बोल रहे हैं। बहुत से कैंडिडेट का आरोप है कि सर रिजल्ट में धांधली हुई है, रिजल्ट में कोई ना कोई बहुत बड़ी गड़बड़ है। और तो और डियर फ्रेंड्स, कुछ कैंडिडेट तो प्रूफ देने वाले हैं, ठोस सबूत देने के लिए तैयार हैं कि सर कुछ आगे कीजिए या हम लोग आगे कुछ करें, हमारे पास ठोस सबूत हैं, प्लीज आप हेल्प कीजिए। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें, यहाँ पर आप लोगों की हेल्प खुद आप करेंगे सबसे पहले, सामने वाला तो बात की बात है। अब आप लोग कैसे क्या करेंगे मैं आपको वही बताने वाला हूँ इस वीडियो में, और आपको दिखाने वाला हूँ वो कमेंट्स जिसमें कमेंट में यह देखने को मिल रहा है कि बहुत से कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर रिजल्ट में गड़बड़ी है, गड़बड़ी है। एक नहीं, यूं कहें कि बहुत ज़्यादा कैंडिडेट, करीबन 90% कैंडिडेट के कमेंट ऐसे आ रहे हैं जिसमें वो रिजल्ट में गड़बड़ी की शिकायत लगा रहे हैं, धांधली की शिकायत लगा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े, यदि आप चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें और साइड में घंटी का निशान आ रहा होगा उसको भी दबा लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। जी हाँ दोस्तों, शेयर नहीं करेंगे तो सामने वाले पर्सन तक इन्फॉर्मेशन कैसे जाएगी, आपके भाई बहन मित्र किसी को कैसे पता चलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें, प्लीज रिक्वेस्ट है हम्बल। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हर एक चीज को। दोस्तों मैं आपको कमेंट दिखाने वाला हूं जहां पर कमेंट पढ़ के आपको भी बहुत ज्यादा दुख होगा कि आखिरकार कैसे आप लोग जी जान से मेहनत करते हैं, दिन रात से मेहनत करते हैं और आप लोगों के साथ ऐसा हो जाता है। ऐसा कमेंट मेरे को देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों आप पढ़िए यहाँ पर इस भाई ने क्या बोला है। कुमार दिनेश ने, सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। इसने अपना गुस्सा जाहिर किया है कि आखिर कब तक हम ऐसी गुलामी सहेंगे, कब तक अपने माता पिता को झूठा दिलासा देंगे, कब तक हम अपने नसीब को कोसेंगे। इसने सब कुछ बोला है, आखिरकार हमको कुछ करना होगा, ऐसा नहीं चलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसी प्रकार से अगले कमेंट को पढ़िए। बिहार इसी धांधली, दोस्तों धांधली धांधली वाले कमेंट मिलेंगे आपको। अब दोस्तों कोई यहाँ पे आंदोलन की बात कर रहा है, कोई बोल रहा है कि पॉकेट गर्म करो। दोस्तों ऐसे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं, कुछ मत पूछिए। दोस्तों मेरे पास ऐसे ही कमेंट आए हैं नाइन्टी परसेंट कि सर धांधली हुई है, धांधली हुई। तो दोस्तों यदि एक व्यक्ति बोले कि धांधली हुई है तो हाँ मान सकते हैं नहीं हुई होगी। जब ज़्यादा ही पुकार आने लगे, जब नाइन्टी परसेंट लोग यही बोलने लगे कि धांधली हुई, तो इसका मतलब समझ जाना चाहिए कि आखिरकार क्या मिस्टेक है गड़बड़ी में। अब इस प्रकार थोड़े और आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों यहाँ पर सर हम एससी से आते हैं, यहाँ पे सेवेंटी मार्क्स आए हैं इनके, इनका फिर भी नहीं हुआ, इनका ऐसा बोलना है रंजन कुमार जी का। इसी प्रकार से रवि कुमार जी बोलते हैं चौहत्तर सही हुआ था बट मेरा रिजल्ट नहीं आया। इसी प्रकार से यहाँ पर बारह जनवरी फर्स्ट यहाँ पर सेटिंग पटना, यहाँ पर सिक्सटी एट था इनका, ओबीसी से इनका भी नहीं हुआ। दोस्तों बहुत ज़्यादा कमेंट्स ऐसे देखने को मिल रहा है जिनके सत्तर अस्सी में भी रिजल्ट नहीं आया।
अब दोस्तों जैसे ही आप थोड़े और आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं कि सर करें तो क्या करें, यहाँ पर RTI के लिए बोल रहे हैं कैंडिडेट कि सर मेरी RTI लगा दीजिए। तो दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को सिर्फ एक काम करना है। क्या करना है, आप जाएंगे यहीं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जी हाँ दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहां पर एक लिंक होगी, आप उस लिंक पे अपने आप को RAGISTERD कर दें। जी हाँ दोस्तों, आपको RTI का चार्ज देना होगा और यहाँ पर जो हमारा मेंटेनेंस चार्ज होता है बस ओनली आपको एक लिंक मिलेगी। सबसे पहले तो आपको डाउनलोड के लिए ऑप्शन आएगा, जैसे आप डाउनलोड करेंगे तो आपको एक लिंक मिलेगी पेज में ऊपर, आपको उस पर क्लिक करना है। आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपकी इंफॉर्मेशन डिटेल्स मांगेगा। सबसे पहले ईमेल एड्रेस, देन इसके बाद आपसे संबंधित हर एक चीज, गांव, शहर, प्रखंड, आपका जिला और आपका पिन कोड वगैरह वगैरह सब कुछ भरने के बाद आपको सबमिट कर देना है और बस आपकी RTI हम लगा देंगे। ओके, तो आप टेंशन ना लें। जी हाँ दोस्तों, RTI जरूर लगाएं। यदि आपने इतना सब कुछ किया है, इतनी मेहनत की है, तो आपकी मेहनत ज़ाया नहीं जानी चाहिए। आपको पता चलनी चाहिए कि आखिरकार आपके मार्क्स आए हैं तो कितने। और दोस्तों इसी प्रकार से हम बात करें तो ऐसे बहुत ज़्यादा कमेंट्स मेरे पास आ रहे हैं, सत्तर से अस्सी वाले, सत्तर से अस्सी वाले, कि आखिरकार सर बताइए प्लीज़ हमारा क्यों नहीं हुआ इतने मार्क्स में, आखिर क्या रीज़न है, और कि कोई बोल रहा है, कोई कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है। तो दोस्तों मैं सभी से एक ही बात बोलना चाहूँगा कि अभी आरोप प्रत्यारोप करने से कुछ मिलने वाला नहीं है। अभी आपको सिर्फ एक काम करना होगा, क्या कि आपको लगानी होगी RTI. जी हाँ दोस्तों, RTI के माध्यम से आपको कम से कम प्रॉपर पता चल जाएगा कि आपके नंबर आए थे कितने। अभी आप अपने मन से भी बोल सकते हैं, आपको धोखा भी हो सकता है थोड़ा बहुत, लेकिन RTI के माध्यम से आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि आखिरकार आपके मार्क्स कितने आए थे। अब आपको फिर RTI के बाद क्या करना है दोस्तों, आप लोगों को मांग करनी है सभी लोगों को मिलकर कि इसका कट ऑफ जारी किया जाए। जी हाँ दोस्तों, कट ऑफ जारी किया जाए, क्योंकि जब तक कट ऑफ जारी नहीं होगा, ओपन नहीं होगी बात कि आखिरकार हुआ क्या है जिससे कम मार्क्स वालों का हो गया और ज़्यादा नंबर वाले बैठे हैं, आखिर हुआ क्या है। यदि कट ऑफ जारी हो जाएगा तो सबको सब चीज़ पता चल जाएगी, खुलासा हो जाएगा कि किसके कम मार्क्स थे उसका भी हो गया और कम मार्क्स वालों का हो गया और ज़्यादा मार्क्स वालों का नहीं हुआ, आखिरकार कट ऑफ गया है तो कितना। लेकिन इससे पहले भी अभी आपको ज़रूरी है कि अभी आप RTI ज़रूर लगाएं। जी हाँ दोस्तों, बगैर RTI लगाए आप बैठे रहिएगा, आपका फिजिकल हो जाएगा, आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, बट आपको एक बात बोल दूं, आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि आपके मार्क्स कितने हैं। तो प्लीज़ RTI ज़रूर लगाएं। और दोस्तों जिनको भी RTI लगाने में प्रॉब्लम्स आ रही है तो वो पीछे वाली वीडियो देख ले, मैंने उसमें बाकायदा हर एक चीज़ बताया है कि आप लोग रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, अपनी डिटेल्स कैसे देंगे। फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत जा रही तो मैं एक बार और बताने को तैयार हूं। और जैसे ही आप लोग की लिंक डाउनलोड हो जाती है तो आप डाउनलोड वाले सेक्शन में देखा करो आपके मोबाइल के, ओके, आपको वहां पे मिल जाएगी। कोई कोई कैंडिडेट को प्रॉब्लम जाती है पेमेंट होने के बाद वो डिटेल्स नहीं फिल कर पाते, तो आप लोग डाउनलोड वाले सेक्शन में जाया करो, वहां पर आपको वो लिंक मिल जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो तब तक के लिए फ्रेंड्स हम आपको एक बार और बता देते हैं आपको कैसा क्या करना है। चलिए बढ़ते हैं आगे।
अब दोस्तों आपको बताता हूं कि आपको कैसे रजिस्टर करना है। अच्छे से सुनिए, अच्छे से देखिए, क्योंकि बाद में कमेंट नहीं करना कि सर मेरा RTI के रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आप क्या करें, सबसे पहले आप आए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मतलब मोबाइल में है या फिर आप लैपटॉप में है, जहां भी आए नीचे आएंगे तो आपको एक लिंक दिख रही होगी, बिहार पुलिस RTI link. जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष कुछ विंडो शो होगी। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके समक्ष आएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर बॉय नाव पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप बॉय नाव पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष यहाँ पर सबसे पहले आपका नाम मांगा जाएगा, फिर ईमेल एड्रेस मांगा जाएगा, फिर फोन नंबर मांगा जाएगा। इतना सब कुछ भरने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कैसा क्या होता है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष ऐसा इंटरफेस आएगा, जिसमें डियर फ्रेंड्स आप चाहें तो क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं और भी आपके पास बहुत से ऑप्शंस रहते हैं। और दोस्तों आपके समक्ष यहाँ पे फोन पे, गूगल पे और पेटीएम तीनों ऑप्शन रहते हैं, आप जिसको चाहे उसको चूज कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आप तीन के अलावा और भी कोई ऑप्शन चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा मोर पेमेंट ऑप्शन पर। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों आपके पास क्रेडिट कार्ड है, आप उससे पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, वॉलेट से या फिर पे लेटर से। आप यहाँ पर क्लिक करिए जैसे डेबिट कार्ड पर, तो दोस्तों आप डेबिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा क्या कार्ड नंबर सबसे पहले आपको फिलअप करना होगा, 12 से 14 नंबर का जितना भी। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर एक्सपायर मंथ लिखना है उसका, जो भी हो आपका 12, 11, 9 जो भी हो। इसके बाद आपको यहाँ पर ईयर डालना है उसका और यहाँ पे सीवीवी नंबर और आपको पे नाउ पर क्लिक कर देना है। दोस्तों पेमेंट करने के बाद आपके समक्ष डाउनलोड का सेक्शन आएगा, आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपको लिंक मिल जाएगी आपकी इन्फॉर्मेशन सबमिट करने के लिए। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मेरे पास वो लिंक आ गई है। अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है, जो लिंक यहाँ पर जो ब्लू कलर में दिख रही है इस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन इससे पहले आप इन निर्देशों को पढ़ लें, जैसे कि RTI का पैसा वापस नहीं होगा और यदि आपकी कोई गलत जानकारी रहती है और RTI सबमिट नहीं होती तो इसकी कोई जवाबदारी नहीं रहेगी। दोस्तों इतना सब पढ़ने के बाद आप यहाँ पर क्लिक करें, आपको इन्फॉर्मेशन सबमिट करने के लिए बिल्कुल फॉर्म मिल जाएगा। फॉर्म आपको कुछ इस टाइप से शो होगा। दोस्तों सबसे पहले आपको एंटर करना है क्या आपका ईमेल एड्रेस। जैसे ही आप ईमेल एड्रेस डाल लेंगे तो आपको नेक्स्ट के लिए ऐसा ऑप्शन आएगा, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष यहाँ पे डिटेल्स आपकी मांगने लगेगा। आपको अच्छे से बिल्कुल केयरफुली एक एक वर्ड को मैच करके भरना है, क्योंकि दोस्तों यदि कोई मिस्टेक रहती है तो इसकी कोई जवाबदारी नहीं होगी। आपकी इन्फॉर्मेशन हंड्रेड परसेंट ट्रू होनी चाहिए ताकि एक्सेप्ट हो जाए, वरना ऑप्शन भी नहीं खुलते। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इंटर ईमेल, आपके इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। जैसे आप इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल लेते हैं, इसके बाद आपको इंटर रोल नंबर डालना है, मतलब कि आपका रोल नंबर क्या था एंड इसके बाद दोस्तों आपको क्या डालना है, आवेदक का नाम, मतलब कि आपका नाम क्या है आवेदन पत्र में। एंड इसके साथ साथ दोस्तों आपका अपना स्टेट डालना है, राज्य बिहार। फिर इसके बाद दोस्तों आपको शहरी क्षेत्र डालना है। दोस्तों आप इंग्लिश में भी डाल सकते हैं, बट इंग्लिश में डालें तो इंग्लिश इंग्लिश में ही भरना है और हिंदी में डालें तो हिंदी हिंदी में भी भरना है, नहीं आधा हिंदी आधा इंग्लिश ऐसा नहीं रहेगा, है ना। और यहाँ पर आपको प्रखंड भरना है और फिर आपको यहाँ पर शहर गाँव भरना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट सेक्शन मिलेगा आपका फ़ोन नंबर बिल्कुल करेक्ट, ताकि कोई समस्या आने पर आपसे कांटेक्ट किया जा सके। और इसके बाद दोस्तों आपका लिंग मतलब मेल है या फीमेल है। एंड इसके साथ साथ आपको नेक्स्ट पॉइंट भरना है आपका मकान संख्या या गली। और इसके बाद आपको भरना है क्या आपका जिला, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, शहरी क्षेत्र भरना है। इसके बाद लास्ट ऑप्शन रहेगा आपका पिन कोड। दोस्तों पिन कोड अच्छे से भरना, केयरफुली होके हर एक इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है, थोड़ा टाइम ले लेना लेकिन अच्छे से भरना, हर एक वर्ड को मैच कर करके भरना। इतना सब कुछ जैसे ही आप कर लेंगे तो आपको एक सबमिट का ऑप्शन आएगा, सबमिट कर देना, आपकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास पूरी की पूरी कलेक्ट हो जाएगी। और आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है कहीं भी शेयर नहीं होने वाली, गोपनीय रहेगी, आप इस चीज़ की टेंशन ना लें। तब तक के लिए फ्रेंड्स वीडियो आई हो पसंद तो प्लीज़ लाइक करते जाएं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।